नमस्कार दोस्तों, मैंने कुछ दिन पहले आपके साथ एक टॉपिक डिस्कस किया था, फर्म बनाएँ या कंपनी। उसी डिस्कशन की श्रृंखला में आज का टॉपिक लाया हूँ, फर्म बनाएँ या LLP, यानी हमें एक पार्टनरशिप फर्म बनानी चाहिए या लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप फर्म बनानी चाहिए। आज की वीडियो में इसी एस्पेक्ट पर एक छोटा सा डिस्कशन लेकर के आपके सामने आ रहा हूँ। तो दोस्तों, पार्टनरशिप फर्म में और LLP में डिफरेंस के क्या-क्या पॉइंट्स हैं जो हमें डिस्कस करने हैं। Legal entity and nature of liability, formation expenses and process, annual compliance and thereafter taxation aspects. इन चार पॉइंट्स के मद्देनजर हम अपने LLP और पार्टनरशिप फर्म के डिस्कशन को आगे कंटिन्यू करते हैं। तो सबसे पहला एस्पेक्ट है दोस्तों, legal entity and nature of liability. ये नॉलेज आप सबको है कि पार्टनरशिप एंटिटी पार्टनरशिप एक्ट 1932 में बनती है, जबकि एक LLP दोस्तों LLP एक्ट 2008 के तहत बनाई जाती है। लेकिन एक सबसे बड़ा डिफरेंस दोनों के बीच में यह है कि पार्टनरशिप फर्म की सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं है, जबकि एक LLP की सेपरेट लीगल एंटिटी है। यानी LLP को एक सेपरेट पर्सन के रूप में मान्यता है in the eyes of law. Partnership firm को आप रजिस्टर्ड करा सकते हैं, लेकिन रजिस्टर्ड कराने के बावजूद उसकी सेपरेट लीगल एंटिटी नहीं मानी जाएगी, पहली बात। दूसरी बात दोस्तों, पार्टनरशिप फर्म में पार्टनर्स की लायबिलिटी अनलिमिटेड होती है, जबकि LLP एक्ट के अनुसार जब हम पार्टनरशिप फर्म बनाते हैं, जिसको हम LLP बोलते हैं, लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनरशिप, उसकी लायबिलिटी लिमिटेड होती है। यही सबसे बड़ा डिफरेंस है जिस पर आपको विचार करना चाहिए कि जब भी दो या दो से अधिक व्यक्ति मिलकर के काम कर रहे हैं तो उन्हें यह सोचना है कि हम LLP बनाएँ या पार्टनरशिप बनाएँ। अगर वो LLP बनाते हैं तो पार्टनर्स की लायबिलिटी लिमिटेड रहेगी to the extent of contribution of capital made by them. लेकिन अगर वो पार्टनरशिप बनाते हैं सर, तो उनकी लायबिलिटी अनलिमिटेड है। यानी पार्टनरशिप फर्म में अगर कुछ गड़बड़ हुई जिसमें पार्टनर्स की पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटी हो गई, तो पार्टनर्स की पर्सनल एसेट्स को भी कैप्चर किया जा सकता है। तो आई मीन टू से दोस्तों, अगर आप रिस्की बिजनेस में जा रहे हैं जहाँ पर लायबिलिटी भविष्य में बनने की संभावना है, तो आप LLP बना करके काम करें तो ज्यादा अच्छा रहेगा। फॉर्मेशन एक्सपेंस एंड प्रोसेस की बात करता हूँ दोस्तों, तो पार्टनरशिप फर्म का फॉर्मेशन एक्सपेंस निश्चित रूप से कम है एज कंपेयर टू LLP. जैसे अगर मैं राजस्थान की बात करता हूँ तो हमारे राजस्थान में एक पार्टनरशिप फर्म बनाने पे दो हजार रुपए का स्टैम्प पेपर लगता है। ये स्टैम्प पेपर सर लोकल जो स्टेट गवर्नमेंट होती है उसके स्टैम्प ड्यूटी एक्ट से तय होता है। हर स्टेट में अपना स्टैम्प ड्यूटी का अलग-अलग लॉ होता है, उसके हिसाब से स्टैम्प ड्यूटी की अमाउंट तय होती है। लेकिन LLP all over India registrar of companies के अंदर ही गवर्न होती है, तो LLP का प्रोसेस स्टैंडर्डाइज है। हालाँकि LLP फॉर्मेशन के खर्चे ज्यादा हैं, क्योंकि सर LLP के फॉर्मेशन को करने के लिए आपको सबसे पहले जो भी डेजिग्नेटेड पार्टनर बनना चाहते हैं उनके डिजिटल सिग्नेचर अप्लाई करने हैं, उनका डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन या पार्टनर डायरेक्टर आइडेंटिफिकेशन नंबर लेना है। फिर आपको फर्दर प्रोसेस जो कंपनी रजिस्ट्रार के हिसाब से, हालांकि वहां पर रजिस्ट्रार ऑफ फर्म टर्म भी यूज किया जाता है, registrar of LLP term use किया जाता है, तो वो जो पूरा प्रोसेस है वो प्रोसेस पूरा करके सर आपका एक LLP का फॉर्मेशन पूरा होता है। एनुअल कंप्लायंस की बात करता हूं दोस्तों, अगर आप एक पार्टनरशिप फर्म है तो आपको एनुअली इनकम टैक्स रिटर्न भरना मैंडेटरी है। इसी प्रकार अगर आप LLP हैं तो भी आपको आईटीआर भरना तो मैंडेटरी है। लेकिन एक LLP के केस में दोस्तों एक statement of account and solvency हर साल भरना होता है। पार्टनरशिप फर्म के केस में ऐसा कोई statement of account and solvency भरने की आवश्यकता नहीं है। पार्टनरशिप फर्म के लिए एनुअल आईटीआर के अलावा कोई और ऑडिट की जनरली रिक्वायरमेंट नहीं है जब तक इनकम टैक्स में उनका टर्नओवर टैक्स ऑडिट के लेवल से ऊपर ना चला जाए। लेकिन एक LLP के लिए दोस्तों अगर इस LLP का टर्नओवर 40 लाख से अबव है या उनका कैपिटल कंट्रीब्यूशन 25 लाख से ऊपर है LLP में, तो ऐसी परिस्थिति में LLP को LLP एक्ट 2008 के हिसाब से ऑडिट करानी पड़ेगी। साथ ही दोस्तों एक LLP को LLP एक्ट 2008 के हिसाब से फाइनेंशियल ईयर खत्म होने के 60 डेज के अंदर एनुअल रिटर्न भरना जरूरी है, जबकि पार्टनरशिप फर्म के लिए इस प्रकार की कोई कंप्लायंस रिक्वायरमेंट निश्चित नहीं की गई। टैक्सेशन एस्पेक्ट की बात करता हूं दोस्तों कि टैक्सेशन एस्पेक्ट एक पार्टनरशिप फर्म और LLP में इनकम टैक्स के पॉइंट ऑफ व्यू क्या डिफरेंस है। इनकम टैक्स लॉ कहता है जी आप चाहे पार्टनरशिप फर्म हो चाहे LLP हो, दोनों ही केस में आप पे टैक्स रेट 30% रहने वाली है। हाँ, अगर पार्टनरशिप फर्म या LLP के रूप में आपको प्रॉफिट्स का शेयर मिलता है तो चाहे आप LLP के पार्टनर हैं चाहे पार्टनरशिप फर्म के पार्टनर हैं, दोनों ही परिस्थिति में प्रॉफिट का शेयर आपके हाथ में एग्जम्प्ट है। बड़ा डिफरेंस आता है दोस्तों प्रिजम्पटिव टैक्सेशन का। प्रिजम्पटिव टैक्सेशन क्या है? इनकम टैक्स लॉ का एक section 44AD आपको ध्यान होगा सर, वो ये कहता है कि आपके टोटल टर्नओवर का, ग्रॉस रिसीट का या सेल्स का, अगर बैंकिंग ट्रांजैक्शन से वो टर्नओवर है तो 6% और नॉन बैंकिंग ट्रांजैक्शन है तो 8% का क्वांटम या उससे ज्यादा जो आप डिस्क्लोज करें वो प्रॉफिट मान लिया जाएगा। ऐसा ऑप्शन दोस्तों एक LLP के लिए उपलब्ध नहीं है, यानी 44AD का ऑप्शन LLP के उपलब्ध नहीं है। लेकिन अगर प्रोफेशनल्स मिलकर के LLP बनाए जो 44ADA में बेनिफिट लेना चाहे, या इसी प्रकार से सर section 44AE के अंदर कोई ट्रांसपोर्टेशन बिजनेस का बेनिफिट अगर एक LLP लेना चाहे तो वो प्रिजम्पटिव टैक्सेशन का बेनिफिट लिया जा सकता है। डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ रेमुनरेशन की बात करता हूं दोस्तों, तो एक LLP अपने पार्टनर्स को रेमुनरेशन, सैलरी बोनस, कमीशन के रूप में या इंटरेस्ट भी बांट सकती है। लेकिन अगर एक पार्टनरशिप फर्म दोस्तों section 44AD of income tax का बेनिफिट लेती है यानी प्रिजम्पटिव टैक्सेशन का, तो, तो उसे इंटरेस्ट का सैलरी बोनस कमीशन रेमुनरेशन जो उसने पार्टनर्स को दिए हैं उसका डिडक्शन नहीं मिलेगा। लेकिन अदरवाइज अगर वो टैक्स ऑडिट में आती है या वो 44AD के अलावा 44 एडी के अलावा यानी नॉर्मल टैक्सेशन में आती है, तो सर पार्टनरशिप फर्म भी अपने पार्टनर्स को interest salary bonus commission remuneration दे करके उस अमाउंट का डिडक्शन ले सकती है। लेकिन मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा, अगर पार्टनरशिप फर्म या LLP पार्टनर्स के बीच sir interest salary bonus commission remuneration बांटती है और फर्म को या LLP को उस अमाउंट का डिडक्शन मिलता है, तो पार्टनर्स के हाथ में ऐसा interest salary bonus commission remuneration business की इनकम माना जाता है। रही बात टैक्स ऑडिट एप्लीकेबिलिटी की सर, अगर LLP का टर्नओवर दोस्तों एक करोड़ से ऊपर है या नई जो व्यवस्था पांच करोड़ की आई है पांच करोड़ से ऊपर है, तो टर्नओवर इस लिमिट से एक्सीड होने पर टैक्स ऑडिट LLP के लिए जरूरी है। पार्टनरशिप फर्म के लिए सर टैक्स ऑडिट अगर वो 44 एडी बिजनेस में है तो दो करोड़ प्लस पे या अदरवाइज पांच करोड़ प्लस पर टैक्स ऑडिट की रिक्वायरमेंट है। साथ ही दोस्तों अगर आपकी प्रोफेशनल फर्म है जो section 44 ADA में कवर्ड होती है, चाहे नॉर्मल फर्म हो या LLP हो, अगर वो 50 लाख से ऊपर का ग्रॉस रिसीट रखती है तो उसको भी ऑडिट करानी पड़ेगी। ऐसा आपको व्यवस्था ध्यान रखनी चाहिए। तो दोस्तों आशा करता हूं कि इस वीडियो के थ्रू मैंने LLP और पार्टनरशिप फर्म का जो डिस्टिंग्विशमेंट आपके सामने रखा है वो आपको यह निर्णय लेने में मदद करेगा कि हमें पार्टनरशिप फर्म बनानी है LLP. मेरा सजेशन ये अवश्य रहेगा कि अगर आप किसी रिस्की वेंचर में जा रहे हैं या जहां पर हम ऐसे लोगों के साथ पार्टनरशिप कर रहे हैं जहां पर हमारी पहले से कोई अंडरस्टैंडिंग नहीं है और हम एक नया वेंचर किसी नए प्रकार के लोगों के साथ कर रहे हैं, तो LLP बना करके काम करने से हमारी कंप्लायंस कॉस्ट जरूर ज्यादा आएगी, लेकिन हमारी लायबिलिटी लिमिटेड होगी to the extent of capital contributed. उस पॉइंट ऑफ व्यू सर मैं जरूर रिकमेंड करूंगा कि आप पार्टनरशिप फर्म पर LLP को तरजीह दें। लेकिन ऐसा नहीं है, अगर आप कम कॉस्टली अफेयर्स में जाना चाहते हैं तो ऐसी परिस्थिति में पार्टनरशिप फर्म बना के भी काम किया जा सकता है। तो मुझे सुनने के लिए दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद। आई होप ये डिस्कशन आपके निश्चित रूप से काम में आएगा। यदि आपकी कोई क्वेरीज हो तो आप मुझे लिख सकते हैं, मैं उनका उत्तर देने का जरूर कोशिश करूंगा। धन्यवाद, जय हिंद।